गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग टेबल के अंदर फॉर्म का डिज़ाइनिंग करके देखेंगे कि कितना सुंदर डिज़ाइनिंग हम लोग कर सकते हैं। इसके लिए हम लोग सबलाइन टेक्स्ट ओपन किए हैं। ओपन करने के बाद उसे सेव कर लिए, क्योंकि सब सबलाइन टेक्स्ट का एडिटर फैंसी होता है, वह ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करना शुरू कर देता है। Body BG colour equal to cyan. Sublime text का एडिटर आपको हेल्प भी करता है, जैसे ही आप कुछ लिखिएगा ऑटोमेटिकली वह पूरा का पूरा आपको लिख देगा। Table border equal to one, table को क्लोज करेंगे हम लोग। इसके अंदर हम लोग रो बनाएंगे और उस रो में डेटा को फीड करेंगे। रो बनाने के लिए टी आर लिखा जाता है, टेबल रो, और डेटा को फीड करने के लिए टी डी लिखा जाता है, table data. T D roll, roll नाम का बना लिए टी डी। इसके अंदर इनपुट बॉक्स बनाना है। इनपुट बॉक्स बनाने के लिए हमें लिखना पड़ता है input type equal to text size equal to ten, T R से इसे हम लोग क्लोज कर देंगे। कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हमें एक लाइन और लिखना है, कंट्रोल we से इसे पेस्ट कर देंगे। इसमें इसका नाम कर देंगे हम लोग नेम। तो हम लोग का दो टेक्स्ट बॉक्स बनेगा, एक का ना, एक के ऊपर ना नेम और एक के ऊपर रोल लिखेगा। The help of control S इसे सेव कर देंगे। माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे, ओपन इन ब्राउज़र पर क्लिक करेंगे।
तो हम लोग का इस तरह का फॉर्म बनकर तैयार हो जाएगा। अगर इसमें हमें चेकबॉक्स जोड़ना हो, इस लाइन को हम लोग कॉपी कंट्रोल सी से कंट्रोल वी से इसको पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर हम लोग लिख देंगे क्वालिफिकेशन। टेबल डेटा को बंद करेंगे। इनपुट टाइप इक्वल टू हमें तब चेकबॉक्स लिखना पड़ेगा। Checkbox name equal to BCA। एक और चेकबॉक्स बनाना है, इसे हम लोग कॉपी कर लेंगे। कंट्रोल we की मदद से इसे paste, name MCA check box का रख दिए। ईडी को बंद करेंगे, कंट्रोल एस से सेव, ओपन इन ब्राउज़र पर क्लिक करेंगे, आपका चेकबॉक्स बनकर तैयार हो गया। Thank you for watching this video.